हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ट्रैवल बैग लेकर आई हूँ और ये बैग सिर्फ मैं एक पीस से बना रही हूँ। इसमें अलग अलग स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ये फॉर्म का एक पीस लिया है, तो इस पीस से ही मैं बैग बनाऊँगी। इसमें अलग से मैं पीस ऐड नहीं करूँगी। तो जो मेज़रमेंट लेना है वो फॉर्म को फोल्ड करके लेना है। तो मैंने बैग को तो मैंने फॉर्म को फोल्ड किया है। मैंने इसमें लगाने के लिए स्टेप ली है अलग से और एक चैन ली है। चाहे तो आप इसमें और भी पॉकेट लगा सकती हैं। तो पहले बैग का मेज़रमेंट लेना है। देखिए, जैसे कि बैग हम तैयार करेंगे 25 इंच चौड़ाई का,
तो फॉर्म की चौड़ाई मैंने ली है तैंतीस इंच।
और 33 इंच चौड़ाई में 25 इंच का बैग तैयार होगा, क्योंकि 8 इंच की हम साइड से इसकी चौड़ाई रखेंगे। तो इसलिए हमने 8 इंच चौड़ाई के लिए और 1 इंच सिलाई के लिए अधिक बुकरम ऐड की है। तो 9 इंच मैंने चौड़ाई अधिक रखी है और इसकी जो लेंथ है वो 20 इंच है और ये लेंथ इसकी तैयार होगी सिर्फ 11 इंच की। इसमें भी मैंने 9 इंच लेंथ अधिक रखी है। तो 9 इंच लेंथ में अधिक बुकरम लेनी है, 9 इंच चौड़ाई में। और यहाँ पे मैंने एक पीस लिया है ये पूरी बुकरम का 1 मीटर का। तो अब हमें फैब्रिक लेनी है। बुकरम हम सिंगल करेंगे तो उसी के अनुसार हमें फैब्रिक डबल लेनी है। 1 मीटर फॉर्म है, 2 मीटर फैब्रिक लेनी है। तो यहाँ पे 1 मीटर फॉर्म के लिए मैंने 2 मीटर फैब्रिक ली है। पहले फैब्रिक को रखना है और ऊपर पहले फैब्रिक रखनी है, फिर फॉर्म रखनी है, फिर फैब्रिक रखनी है। इस तरह से फॉर्म को कवर करना है और फिर पहले फॉर्म के चारों तरफ हम सिलाई लगाएंगे और फिर हमें इसमें सीधी सीधी बहुत सारी सिलाई लगानी है। फैब्रिक फॉर्म का हमें एक पीस तैयार करना है सिलाई लगा के, सिर्फ एक ही पीस तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा के एक पीस तैयार किया है, बुकरम मैंने कवर की है। इसमें जो बैग वाली फॉर्म है ये मैंने कवर की है और इसमें मैंने चारों तरफ सिलाई लगा ली है। अब इस पीस को हमें ऐसे फोल्ड करके रखना है, ऐसे हमें इसे फोल्ड करके रखना है और इस तो यहाँ पे इंची टेप हमें रखना है और सेंटर पे मार्क करेंगे। यह है 33 इंच इस पीस की चौड़ाई है, तो हम यहाँ पे मार्क करेंगे साढ़े सोलह इंच पर। साढ़े सोलह इंच पे मार्क करना है और यहाँ पे हमें स्टेप ऐड करनी है। इस लाइन से तीन इंच की दूरी पर, दोनों तरफ़ तीन इंच की दूरी पर हमें इस स्टेप को रखना है और सिलाई लगानी है। तो हमें इस तरह से सेंटर में ये स्टेप ऐड करनी है। बॉटम से मैंने फाइव इंच ऊपर की तरफ़ ये स्टेप रखी है। ऊपर से भी हम फाइव इंच फैब्रिक छोड़ने के बाद सिलाई लगाएँगे और ऐसे बॉटम से फाइव इंच फैब्रिक छोड़ने के बाद सिलाई लगानी है। और मैंने एक स्टेप एक मीटर की ली है। ऐसे मैंने दूसरी स्टेप भी एक मीटर की ली है। पहले हमें इस स्टेप को ऐड करना
इसी तरह से दूसरी स्टेप को भी ऐड करना है। तो दोनों स्टेप मैंने ऐड की हैं। अब मैं चैन लगाना बता रही हूँ।
तो पहले इस पीस को सीधी तरफ़ से रखना है और चैन को हम इस तरह से उल्टी तरफ़ से रखेंगे और सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा रही हूँ। बराबर दूरी पर सिलाई लगानी है। सिलाई को इधर उधर नहीं करना है, सीधी सिलाई लगानी है हमें। तो मैंने पूरी चेन को एक तरफ़ सिल लिया है, देख लीजिए। और इस पर पीको कर लें ताकि धागे ना निकलें। यदि पीको मशीन नहीं है तो इसमें एक पाइपिंग लगा लें। जो मैंने चैन की तरफ़ सिलाई लगाई है, यहाँ पे आप पाइपिंग भी लगा सकती हैं ताकि धागे ना निकले। मैंने पीको करके ये कवर किए ताकि धागे ना निकले। चैन को सीधा करना है और इस पीस को हमें ऐसे उल्टी तरफ़ से रखना है। जो ऊपर की साइड है, ये बैक साइड है। तो इस तरह से हमें इसे चैन के ऊपर रखना है। स्टेप अंदर की तरफ़ रखेंगे और दूसरे पीस में भी हमें चैन को सिलना है। इस तरह से चैन को सीधा करेंगे और इस पीस चैन को सीधी तरफ़ से रखना है, इस पीस को रखेंगे और सिलाई लगाएँगे। या फिर आप दूसरी तरफ़ से चैन को देखते हुए सिलाई लगा सकती हैं इधर की तरफ़ से। तो इस तरह से हमें चैन के ऊपर ये सिलाई लगानी है। तो दूसरी चैन को भी ऐड करना है और सिलाई लगानी है। सिलाई बराबर दूरी पर लगानी है। सिलाई को कम ज़्यादा ना करें। तो दूसरी तरफ़ भी मैंने ये चैन ऐड कर ली है। अब इस पीस को सीधा करना है तो मैंने इस पीस को सीधा किया है। पहले तो मैंने चैन और फैब्रिक को पीको करके कवर किया है ताकि इसमें धागे ना निकलें, आप इस पर पाइपिंग लगा लें और फिर इस फैब्रिक को हमें इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। ध्यान रखें, सिलाई वाली फैब्रिक को फैब्रिक की तरफ़ ही करना है, चैन की तरफ़ नहीं करेंगे। और फिर हमें ऊपर से एक सिलाई लगानी है किनारे पर। सिलाई लगाने के बाद इस पीस को मैंने इस पीस को उल्टी तरफ़ से रखना है। सीधी साइड अंदर की तरफ़ है और ये जो बैक साइड है ये ऊपर की तरफ़ है। और दोनों तरफ़ अब हमें हाफ़ इंच की दूरी पर सिलाई लगानी है, जो मैंने ये लाइन ड्रॉ की है, यहाँ पर सिलाई लगानी है।
तो सिलाई भी लगाना मैं बताऊंगी। सिलाई लगाने के बाद फिर हमें क्या करना है, इसमें हमें चार बॉक्स कट करने हैं। बॉक्स हम चौड़ाई के अनुसार कट करते हैं। साइड से आप बैग की चौड़ाई कितनी चाहती हैं, तो मैं साइड से बैग की चौड़ाई आठ इंच रखूँगी। यदि आप छः इंच रखना चाहती हैं तो तीन तीन इंच के बॉक्स बनाएं, आठ इंच रखना चाहती हैं तो चार चार इंच के बॉक्स बनाएं और दस इंच चौड़ाई चाहती हैं तो आप ये बॉक्स फाइव पाँच पाँच इंच के बनाएं। तो मैं साइड से चौड़ाई रखूँगी इसकी आठ इंच, तो मैं चार चार इंच के बॉक्स बनाऊंगी। चार इंच चौड़ाई रखनी है, चार इंच ही लेंथ रखनी है। इस तरह से हमें चार बाई चार का एक बॉक्स बनाना है। तो इस फैब्रिक के चारों तरफ हमें चार बॉक्स बनाने हैं, चार बाई चार के। तो मैंने यहाँ पे चार बाई चार के चार बॉक्स बनाए हैं और इन बॉक्सों को कट करना है। पहले सिलाई लगानी है, तो पहले हाफ इंच की दूरी पर मैं साइड में सिलाई लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैं पहले लाइन पर ये सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पे मैंने दोनों तरफ ये सिलाई लगा ली है। अब ये बॉक्स कट करने हैं। कुछ नहीं है, ये बहुत ही आसान बैग है, इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसमें अलग से ना तो अलग से बॉक्स कट होके सिलाई लगती है और सिर्फ एक ही पीस में ये बैग सिल के तैयार हो जाता है। तो ये चारों कोने मैंने कट किए हैं। अब वो हमें ये जो मैंने कटिंग की है यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। सिलाई सिलाई हम किस तरह से लगाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। पहले ये फोर पीस अलग रखने हैं और जो ये हमने बॉक्स कट किए हैं, ये कोने हैं, इनको इस तरह से मिलाना है, सीधी फैब्रिक करनी है और इनको मैं पिनअप कर रही हूँ, सिलाई लगानी है। ठीक है, फिर ऐसे हमें इन्हें ऐसे सीधा करना है, दोनों कोने हमें इस तरह से पकड़ने हैं। तो ये फैब्रिक सीधी करेंगे, फिर मैं इसे पिनअप करूँगी। अब ध्यान से देखना, ऐसे इस तरह से हमें इस फैब्रिक को सीधा करना है और पिनअप करेंगे। तो मैंने चारों साइड इस तरह से सीधी की हैं और मैंने ये पिनअप की हैं ताकि आसानी रही समझने में। तो इस तरह से ये बॉक्स तैयार है और सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे मैं ये सिलाई लगा रही हूँ। तो इस तरह से हमें पूरे फैब्रिक में ये सिलाई लगानी है। तो मैंने चारों बॉक्स सिल लिए हैं और धागे ना निकले, मैंने पीको भी की है। आप इन पर पाइपिंग ऐड कर सकती हैं और मैं इस बैग को सीधा करके दिखाऊंगी।
तो एक पीस से हमने ये बहुत ही सुंदर ट्रैवल बैग तैयार किया है। तो ये बहुत अच्छा बैग सिल के तैयार हुआ है। और यदि फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके भी बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।